एक बहुत बड़ा जंगल था। उस जंगल में बड़े बड़े पेड़ थे। उन पेड़ों पर अलग अलग जाति प्रजाति के पक्षी रहते थे। काफी दिनों से इस जंगल में सभी पक्षी एकजुट होकर खुशी के साथ रह रहे थे। बहुत से पक्षियों ने अपने अपने पेड़ों पर अपने अपने घोंसले बनाए थे। उन घोंसलों में एक चिड़िया और एक कौवे ने अंडे दिए थे। दोनों पक्षी बच्चे निकलने तक अपने अपने घोंसलों में अपने अपने अंडों की रक्षा करते हैं। एक दिन की बात है, उस बड़े जंगल में एक भयानक सी दिखने वाली chudail chidiya आती है और एक बड़े शांत से दिखने वाले पेड़ की डाली पर बैठती है और अपना रूप चुड़ैल से एक सुंदर चिड़िया में बदल देती है और उस पेड़ से उड़कर जंगल के सभी पेड़ के ऊपर मंडराती है और आसमान से सभी पेड़ों का मुआवना करती है। उसके बाद वहां से चली जाती है। एक दिन की बात है, नीलू चिड़िया अपने घर पर अकेली होती है। उसको बहुत जोरों से भूख लगती है। वो खाना खोजने के लिए अपने अंडों को छोड़कर जंगल में चली जाती है। उसके जाने के तुरंत बाद में वो chudail chidiya उसके घर पर आती है और सारे अंडे को चुराकर भाग जाती है। तभी कुछ देर बाद नीलू चिड़िया अपने घर पर लौटती है और अपना घोंसला चेक करती है तो उसको उसके अंडे दिखाई नहीं देते। नीलू चिड़िया जोर जोर से रोने लगती है। उसका रोना सुनकर बाजू वाले पेड़ पर रहने वाली चूनू चिड़िया उड़कर उसके घर पर चली आती है। नीलू चिड़िया रो रो कर सारी आप बीती टूनू चिड़िया को बता देती है। तभी एक दिन कौवा दीदी अपने घर से दूर कुछ सामान लाने जाती है। तभी मौके का फायदा उठाकर वो डरावनी चिड़िया चुड़ैल रात के समय अपना भेस बदलकर उसके घर पर आती है और उसके भी सभी अंडे लेकर फरार हो जाती है। कौवे दीदी के घर पर आने के बाद जब उसे अपने अंडे दिखाई नहीं देते, तभी वो टूनू चिड़िया से पूछने चले जाती है। तब टूनू चिड़िया को यह बात समझ आ जाती है कि कोई तो है जो पक्षियों के अंडे चुरा रहा है। टूनू चिड़िया, कौवा दीदी और नीलू चिड़िया मिलकर उस अंडे चोर को पकड़ने का प्लान बनाते हैं और वो प्लान किसी को नहीं बताते। प्लान के मुताबिक टूनू चिड़िया बाजार में जाकर कुछ नकली अंडे लेकर आती है, उस अंडों में जहर मिला देती है और अपने घर में घोंसले में रख देती है। उसके बाद यह बात कौवा दीदी और नीलू चिड़िया को बता देती है। यह बात दोनों सारे जंगल में फैला देते हैं। यह बात उस chudail chidiya तक पहुंच जाती है। प्लान के मुताबिक तीनों छुपके से देख रहे होते हैं। तभी वो chudail chidiya आती है और वो नकली जहर वाले अंडे लेकर फरार हो जाती है। वो तीनों उड़कर उस chudail chidiya के पीछे पीछे जाते हैं और काफी दूरी तय कर कर उसके ठिकाने पर पहुंचकर छुपके से एक पेड़ के डाली पर बैठ जाते हैं। वो chudail chidiya उस अंडों को एक एक करके खाने लगती है। अंडे खाते ही वो जमीन पर गिर जाती है और जहरीले अंडे खाने से उसकी मौत हो जाती है। इस प्रकार सभी पक्षी उस chudail chidiya के आतंक से बच जाते हैं।